यूपी सुनने में थोड़ा बैकवर्ड लगता है, पर इतना बैकवर्ड रहा नहीं। अब मैंने ट्वेल्थ अभी की की थी तो यहाँ पे आया तो भाई यहाँ पे बिल्कुल माहौल चेंज हो गया। तो उस टाइम तो यही टारगेट होता है भाई, पढ़ाई पढ़ाई अपना दूसरा टारगेट होता है। सात हज़ार जो फीस निकालनी वो पहला टारगेट होता है। हम लोगों को एक वीक के सत्तर घंटे मिलते हैं। सत्तर घंटे के बाद हम लोगों को छत्तीस घंटे की रेस्ट डालनी पड़ती है तो हमारी बुक रिस्टार्ट होती है।
निशान जी अब आपकी बारी है जी। यूपी वाले कैसे यहाँ पहुँचे, कैसे झंडे गाड़े जी, पूरी डिटेल में बताएं अपनी स्टोरी।
ठीक है ठीक है, पहले तो अपने दर्शन भाई का बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने हमको वीडियो में लिया।
नहीं नहीं कोई बात नहीं यार, प्यार है भाई आपका। वीडियो में तो छोटी बात है, हम आपको कंधों में उठा ले।
ठीक है, धन्यवाद आपका। तो भाई अब मेरी स्टोरी पे आते हैं कि हम यूपी से भाई कनाडा कैसे आ गए।
हाँ हाँ।
यूपी सुनने में थोड़ा बैकवर्ड लगता है, पर इतना बैकवर्ड रहा नहीं अब।
नहीं नहीं बहुत एडवांस है भाई साहब।
तो हाँ तो भाई बात करते हैं कि मैं 2017 में आया था अपने कनाडा में।
जी जी। जी
तब मैंने ट्वेल्थ अभी की की थी।
जी जी।
तो पहले तो मेरा प्लान नहीं था कि भाई कोई कनाडा कुनाडा आना है जैसे। तो मेरे आप आ, यार दोस्त है भाई, वो भी कर रहे थे आइलेट्स, तो मैं उनके साथ चला गया।
जी।
चलो मैंने कहा मैं भी कर लेता हूँ, बैंड आ जाएंगे तो देख लेंगे।
अच्छा अच्छा, मतलब प्राइम टारगेट नहीं था
तो बैंड भी आ गए। हाँ, टारगेट नहीं था, मतलब शुरू से कुछ ऐसा ऐसा रहा कि भाई कोई प्लान नहीं, कुछ मतलब चला काम
जिंदगी में, आज तक प्लान ही नहीं किया, मतलब ब-, बड़ा प्लान नहीं किया।
नहीं उस आ, हाँ, पहले प्लान नहीं किया, चलो अब तो प्लान बहुत कुछ किया है।
आप तो प्लान, आप तो सीख गया, यहाँ तक कैसे पहुंचे आप बताएं, प्लान नहीं किया था आपने जिंदगी में। जी।
तो भाई कनाडा आ गया दो हज़ार सतारह में आइलेट्स करके।
जी। जी।
तो वो यहाँ पे आया तो भाई यहाँ पे बिल्कुल माहौल चेंज हो गया।
जी।
वहाँ पे स्कूलिंग की थी, कॉलेज तो गए नहीं थे।
अच्छा।
तो आपको पता है स्कूल का माहौल तो कॉलेज का माहौल थोड़ा अलग होता है, तो बाहर निकले नहीं थे कभी।
बिल्कुल।
अपने ज़िला लखीमपुर है भाई, ये भी बता दूँ आप लोगों को।
जी जी।
तो वो लखीमपुर से ज़्यादा बाहर निकले नहीं थे, यहाँ पे आया बिल्कुल चेंज हो गया
यहाँ के सब कनाडा, कनाडा के सबसे बड़े शहर में।
सब कुछ। हाँ, सब हाँ, सबसे बड़े शहर में टोरंटो में आ गए।
हाँ,
और ऊपर कॉलेज भी अपना सबसे बड़ा था यहाँ पे, सेंटीनियल कॉलेज था।
अच्छा।
तो वहाँ पे एंट्री ली हम लोगों ने।
ओके।
तो जैसे तैसे करके भाई पढ़ाई पूरी की पहले तो।
जी जी।
तो 2019 में पढ़ाई पूरी हो गई अपनी।
बिल्कुल।
तो हमारी पढ़ाई थी भाई बिजनेस बिजनेस स्टडीज़ की।
जी जी।
ये भी भाई पढ़ाई मैंने नहीं चूज़ की थी, ये भी आपको सच बता देता हूँ।
बिल्कुल, जो एजेंट ने
जो मुझे एजेंट ने बोला कि भाई ये पढ़ाई सबसे आसान है, ये वाली ले लो। तो मैंने कहा मुझको तो भाई कनाडा जाना है, तो बस भेज दो आप जैसे भी भेजना है।
जैसे भेज दो। बिल्कुल।
तो भाई वही यहाँ पे आके बिजनेस स्टडी की, वो भी मुझको मुश्किल लगी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा अलग तरीके से पढ़ाते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो चलो जैसे जैसे कंप्लीट कर ली, तो बाद में वर्क परमिट मिल गया 2019 में।
जी जी।
तो दो दो साल बाद मुझे पीआर मिल गई।
जी।
तो 2021 में मैं यहाँ पे पीआर हो गया। तो अब मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या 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 काम किया यहाँ पे।
काम किया यहाँ पे, बिल्कुल।
तो जब मैं पहले पहले यहाँ पे आया था 2017 में, तो भाइयों मैंने
उस टाइम तो होता है भी कुछ फंस जाए बस काम कर।
हाँ उस टाइम भाई ये होता है कि पहले तो यही टारगेट होता है कि भाई सात हज़ार मेरी फ़ीस थी डॉलर, सात हज़ार डॉलर।
एक सेमेस्टर की।
एक सेमेस्टर एक सेमेस्टर होता है चार चार महीने का।
ओके।
तो उस टाइम तो यही टारगेट होता है भाई, पढ़ाई पढ़ाई अपना दूसरा टारगेट होता है। सात हज़ार जो फीस निकालनी वो पहला टारगेट होता है।
बिल्कुल।
तो उस चक्कर में पढ़ाई भी ख़राब हो जाती है बंदे की। तो पहला, मेरा भी पहला टारगेट यही था कि भाई फीस निकालनी, घर से ना मंगानी पड़े।
बिल्कुल। हम्म।
तो अपना कॉलेज में भाई पाँच दिन था तो दो दिन काम था, सात हज़ार फीस कहाँ निकलती? तो खर्चा ही निकल रहा था।
जी जी।
बस इतना था कि जी आई सी सेव हो रही थी।
ओके।
तो खैर फीस तो चलो घर वालों से भी मंगानी पड़ी, थोड़ी बहुत खुद की।
जी जी। जी जी।
तो अब मैं बता दूँ पहले काम क्या किया। पहले मैंने भाई वो काम किया, अपना खराद का काम होता है जो, अपने इंडिया में खराद का काम बोलते हैं, लोहे का काम।
बिल्कुल। लोहे का काम, लोहे का काम, वेल्डिंग, लोहा जोड़ना उसको, बिल्कुल हार्ड वर्क है बहुत ज़्यादा।
वो अपने इंडियन हाँ जी, वो मेरे तो वहाँ पे बहुत बहुत हार्ड वर्क है और रिस्क भी बहुत था, वहाँ मशीनें चलती थी और काफ़ी मतलब लोहे से मतलब कहना ही पड़ता था, मतलब
बिल्कुल। लो, लोहे से मतलब कि खेलना, लोहे लोहार है किस्म से, लोहार का काम किया आपने।
टक्कर लेनी पड़ती, लोहे से खेलना पड़ता भाई। हाँ ये समझ लो लोहार ही बन गए थे भाई। लग नहीं रहा था कि कनाडा में आया, ऐसा लग रहा था कि भाई इंडिया में किसी फैक्ट्री में मूव कर गए।
इंडिया में जमींदार के बच्चे यहाँ पे लोहार का काम कर रहे
तो भाई थोड़ा सा दुख दुख भी होता था कि भाई कहाँ फंस गया यार बताओ। चलो फिर सोचा चलो आगे फ्यूचर में कोई अच्छा ही होगा।
हैं। बिल्कुल, अभी टाइम निकालना है।
तो हाँ तो भाई वो चार महीने मैंने वो काम किया, तो उसके बाद मेरा स्केड्यूल कुछ चेंज हो गया, तो मुझे काम करना पड़ा चेंज।
ओके।
तो भाई फिर मैंने एक महीना काम किया एक फैक्ट्री में, यहाँ पे बनते थे अपने आ, कार के पार्ट्स, तो वो भी भाई लोहे का ही काम था।
ओके। ओके।
<laughs> तो वहाँ पे भाई पार्ट ही बनते थे, वो पार्ट निकालने थे फिर डालने थे, वो मतलब थोड़ा तेज़ वाला काम था, एक मशीन बना रही है एक डाल ली ऐसे करके।
ओके।
तो उसके बाद भाई एक बंदा मिला, उसने मुझको काम दिला दिया मैकेनिक का।
ओके।
तो फिर मैंने भाई मैकेनिक की अबाउट दो साल।
ओके।
तो दो साल बाद भाई मैकेनिक की मुझे कुछ सेट नहीं बैठी।
ये बताते रहे उसमें कितने कितने पैसे बनते रहे आप, लगभग लगभग अंदाजा जब तो
हाँ जी हाँ नहीं नहीं, ये तीनों जो तीनों जॉब की ना पैसे मेरे सेम ही बन रहे थे तीनों में, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं था।
लगभग लगभग कितने बनते थे?
उस समय भाई चलती थी अबाउट चौदह डॉलर की पे, मिनिमम चौदह डॉलर पर घंटा पे थी चौदह डॉलर।
चौदह डॉलर, चौदह डॉलर पर घंटा।
तो मेरे वही महीने ओ वीक के होते थे बीस तीस घंटे ऐसे मैक्सिमम इतने होते थे, क्योंकि पाँच दिन मेरा कॉलेज रहता था।
ओके। तो कॉलेज के साथ साथ आपने ये काम किए
तो हाँ जी, ये काम मैंने कंटिन्यू किए बिना किसी मतलब गैप के, कंटिन्यू मतलब दो साल मैंने ये काम किए लगातार।
लगातार?
तो भाई वो मैकेनिकी का काम फिर मैंने छोड़ा, तो वो मैंने काम इसलिए छोड़ा क्योंकि फिर मैंने बना लिया था फोक लिफ्ट का लाइसेंस, क्योंकि उसमें मुझे वहाँ पे मैकेनिक में मैकेनिक में मिल रहा था अबाउट चौदह डॉलर और यहाँ पे सीधी पे हो रही थी भाई सत्रह से अठारह डॉलर की।
ओके। ओके।
तो भाई मैंने मैकेनिकी का लाइसेंस लिया और टेस्ट दिया अपना फोक लिफ्ट का, तो सॉरी मैंने फोक लिफ्ट का लाइसेंस लिया और टेस्ट दिया अपना फोक लिफ्ट का, तो भाई जॉब मिल गई।
ओके। Okay. Okay.
तो वहाँ पे स्टार्ट हुई थी मेरी पे अबाउट सत्रह डॉलर से।
ओके.
तो वहाँ पे भाई पैसे अच्छे बने थोड़े।
जी।
तो दो साल मैंने फिर फोक लिफ्ट का किया, लगातार दो साल फोक लिफ्ट का किया।
लगातार दो।
तो फिर बाद में भाई मैंने सोचा चलो अब थोड़ा उस पैसे भी मुझे वो पैसे भी कम लगने लगे क्योंकि खर्चे बढ़ जाते हैं ना। मैं अब बढ़ते ही रहते हैं।
बिल्कुल, खर्चे तो यहाँ बढ़ते ही रहते हैं भाई।
तो मैं भाई आ,
बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे भाई आपको हर काम करना है ना, पैसे लगने हैं।
हाँ जी हाँ जी।
आप सुबह से उठे हैं ना, चाय पियोगे आप, खाना खाओगे, आप गाड़ी से एक दस जगह से दूसरी जगह जाओगे, क्योंकि यहाँ पे खर्चा भी उसी हिसाब से है भाई।
सही
आपको लग रहा होगा सत्रह अठारह डॉलर बीस डॉलर बढ़ रहे हैं घंटे के, लेकिन भाई यहाँ खर्चा भी उसी हिसाब से है। आप एक खाना खाने जाओ बीस डॉलर तो आपके वैसे लग जाते हैं थोड़ा सा।
हाँ जी हाँ जी
आप चाय चाय पकौड़ा खाओ यहाँ पे, चाय समोसा खाओ, इंडिया का बीस पच्चीस डॉलर तो यहाँ वैसे लग जाता है, उस हिसाब से आप समझो।
हाँ
ठीक है, तो आप ट्रक ड्राइवर तक कैसे पहुँचे?
तो भाई मैं वहाँ पे मैंने दो साल फोकलिफ्ट चलाई तो अब मेरा मन था कि मैं और पैसे बनाऊँ।
ओके, मतलब ये वो बिल्कुल आप पढ़ाई फिर मैं वर्क वर्क परमिट पे आप
अब मतलब अब वर्क परमिट में मैं वर्क परमिट में आ गया था बट मेरी उस समय पीआर नहीं आई थी।
जी जी।
तो मैंने पीआर का वेट किया, मैंने लाइसेंस ले लिया था पहले ट्रक का।
ट्रक ट्रक ड्राइविंग का लाइसेंस ले लिया आपने, सोचा कि मतलब पीआर हो जाए।
लाइसेंस ले लिया था मैंने। पीआर हो जाए, क्योंकि मैंने जो फ़ाइल लगाई थी अपनी फोकलिफ्ट लाइसेंसिंग जहाँ पे मैं फोकलिफ्ट का काम करता था, उन कंपनी के थ्रू लगवाई थी।
ओके, ताकि आप पीआर हो जाए, परमानेंट रेजिडेंट हो जाए, पक्के हो जाए यहाँ पे, तो आपने पहले उसका वेट किया।
तो इसलिए मैंने हाँ पीआर का वेट किया। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। तो फिर भाई जैसे मेरी पीआर आ गई, मैंने दो महीने बाद ट्रकिंग स्टार्ट कर दी।
हम्म।
तो भाई उसके बाद अब अब तक ट्रकिंग कर रहे हैं, अबाउट डेढ़ साल हो गया भाई।
और उसके बाद ट्रकिंग कर रहे हो। जी।
तो आपको ये बात ही बता दूं कि मैं और निर्वैर भाई एक साथ ट्रकिंग करते हैं, दोनों टीम में हैं, एक ही ट्रक चलाते हैं, एक ही ट्रक चलाते हैं।
बिल्कुल एक ही ट्रक चलाते हैं। और कनाडा से अमेरिका के लिए, अमेरिका से कनाडा हफ्ते में पाँच दिन ट्रक पे रहते हैं, चौबीस घंटे पाँच दिन हफ्ते में इनका ट्रक चलता है।
हाँ जी। हाँ
दो दिन इनकी छुट्टी होती है। दो दिन छुट्टी इसलिए होती है, एक तो इनको रेस्ट चाहिए होती है, सेकंड ये कि इनकी लॉग बुक इन कानूनी रूप से भी ये दो, दो दिन इनको रेस्ट करनी ही पड़ेगी हफ्ते में।
दो दिन बाद रेस्ट होती क्योंकि भाई वो हम लोगों को एक वीक के सत्तर घंटे मिलते हैं। सत्तर घंटे के बाद हम लोगों को एक दो दिन की रेस्ट डालनी, मतलब छत्तीस घंटे की रेस्ट डालनी पड़ती है, तो हमारी बुक रिस्टार्ट होती है।
बिल्कुल।
तो वही दो दिन छत्तीस घंटे यहाँ पे डाल के फिर हम आ, अगले दिन से स्टार्ट कर सकते हैं।
आपकी बुक चलती है। इलेक्ट्रॉनिक बुक, बुक यानी कि या भाई यहाँ पे टैबलेट होता है, उसके अंदर ये अपना सारा रिकॉर्ड चढ़ता रहता है। आपको हम वीडियो में भी दिखा देंगे किसी में सैंपल के तौर पे। तो भाई जी निशान जी, तो भाई साहब आपको यहाँ पाँच साल हो चुके हैं, तो अब तक तो आप कुंवारे थे।
हाँ जी। हाँ जी भाई। हाँ जी।
जो सिंगल बंदा है ना, मैंने उसको एनालाइज किया, उसको तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, जॉब करें, लगभग मोटा मोटा अच्छा सा खर्चा भी कर ले तब भी उसकी ज़िंदगी में कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ जी भाई।
अंग्रेजों वाली ज़िंदगी है, अंग्रेज जैसे अपना बंदा कमाता है, सिंगल पर्सन सिंगल ही उड़ाता है, तो कोई दिक्कत नहीं आती।
आराम से।
लेकिन भाई हमारा इंडियन माइंडसेट है, हमें फैमिली भी यहाँ बुलानी है, फैमिली को ही पालना है, क्योंकि हमारी फैमिली कनेक्शन और सब की थिंकिंग है, इनकी अंग्रेजों की यहाँ पे और तरीके की थिंकिंग, वेस्टर्न थिंकिंग है, हमारी इंडियन थिंकिंग है।
ये
हम फैमिली ने हमें सपोर्ट करके भेजा है, हमें फैमिली को सपोर्ट करना है लाइफ टाइम तक। तो उस हिसाब से आप मेरे को बताइए फ्यूचर क्या है कनाडा में, जो बच्चे इतने आ रहे हैं वो क्या अपने परिवार यहाँ आके बसा पाएंगे, अपना उनका परिवार संभाल पाएंगे? क्योंकि इंडिया में ऐसा होता है, बंदा भी घर में एक बंदा भी सरकारी जॉब या प्राइवेट अच्छी जॉब करता है ना, तो पूरा परिवार आराम से रोटी खा लेता है, वाइफ को जॉब करने की जरूरत पड़े।
हाँ जी हाँ जी।
लेकिन यहाँ पे कंडीशंस क्या है और क्या आपको लगता है?
तो भाई मैं आपके क्वेश्चन का जवाब देता हूँ। पहले आपने क्वेश्चन काफ़ी भारी क्वेश्चन पूछा है,
<laughs> सबसे तगड़ा क्वेश्चन यही है।
तगड़ा क्वेश्चन है भाई।
हाँ।
तो मैं आपको अपने फ्यूचर जो मैंने सोचा उस हिसाब से जवाब दूँ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये जर्नल भी आप बता दीजिए।
हाँ जी, जर्नल भी बता दो, जो मैं आस पड़ोस देखता हूँ, हाँ वो भी बिल्कुल आपको बता दूँ।
जर्नल आपको तो पाँच साल का एक्सपीरियंस है। एक तो भेड़ चाल है, एक आपने जो ऑब्जर्व किया भी ये साला सिस्टम खतरनाक हो सकता है।
हाँ जी, एकदम। हाँ जी, यहाँ पे तो भाई मोस्टली में जो मैं देखता हूँ वो भेड़ चाल ही है। कभी भी मैं कब किसी टाइम मैं भी उसी भेड़ चाल में था, तो अब मैं भी बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हूँ।
बिल्कुल
अभी मैं निकला तो नहीं बट ट्राई कर रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल, कोशिश करना ही सबसे पहले पहला एफर्ट होता है।
भाई फ्यूचर फ्यूचर भेड़ चाल यही है कि आ, हम लोगों ने पहले भी इस पे इसको इसके बारे में डिस्कस किया है कि आदमी कनाडा में यही सोच के आता है कि चलो भाई वहाँ पे जाके गाड़ी ले लेंगे या आईफोन ले लेंगे, ऐसा कुछ दिखावा वगैरह ऐसा करता है आदमी आके।
यहाँ भेड़ चाल क्या है, पहले आप भेड़ चाल मोटा सा अंदाजा जी जी।
बट वो फ्यूचर अगर उसको अच्छा बनाना है अपना, ऐसा नहीं कि कनाडा में फ्यूचर अच्छा नहीं है, कनाडा में फ्यूचर अच्छा है, बट चक्कर वो है कि आप बनाए उसको बना सकते हैं कि नहीं, उसको बना आप कैसे सकते हैं अगर आप कुछ प्लानिंग करके आए इंडिया से कि हाँ भाई मैं वहाँ पे जाके, एक तो पहले तो आप कोई स्टडी लेकर आए जिसमें आपको इंटरेस्ट हो है ना भाई, जैसे कोई आईटी की स्टडी ले आए, कोई अच्छी स्टडी कोई फील्ड में अच्छी या किसी इलेक्ट्रॉनिक की हो गया या है ना, ऐसा कोई मतलब स्किल जॉब की स्टडी लेकर आए जो आपको आगे जाके हेल्प करे, तो आपका फ्यूचर भी अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल
या तो आप इस माइंडसेट से आए कि भाई मैंने मुझे यहाँ पे तीन साल रहना है या चार साल रहना है, मुझे पैसा कमा कर वापस चले जाना है, वो भी अच्छा हो गया ना।
बिल्कुल, तो वो भी वो भी वो अच्छा है बिल्कुल, क्योंकि यहाँ का पैसा यहाँ उतनी वैल्यू नहीं रखता।
वो वही भाई एक आप हम्म,
अगर आप हर महीना अगर ट्रक ड्राइवर हैं तो आप पाँच हज़ार भी सेव करके इंडिया भेज पाए ना, तो पाँच छः के तीस, तीन लाख होता है भाई साहब, लगभग तीन लाख के पास।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी एक हाँ जी हाँ जी
तो आपका परिवार तीन लाख खर्च नहीं सकता, आप कितना ही लग्जरी कर लो इंडिया में, लेकिन वही पाँच हज़ार डॉलर यहाँ कुछ नहीं है।
कुछ नहीं।
अगर आप मकान लोगे तो मकान की किस्ती आपकी कम से कम छः सात हज़ार होगी नॉर्मल, अगर आप ले
ऐसे एरिया में रहते हैं जैसे कि जहाँ पे सब रहना चाहते हैं।
जहाँ सब रहना चाहते हैं।
एक बात ऐड एक यहाँ पर जब कोई भी आता है, खासकर इंडियन, खासकर पंजाबी की अगर मैं बात करूँ, भाई यही सोचते हैं कि भाई या तो हम रहेंगे ब्रैम्पटन के अंदर।
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब अच्छे एरिया में जहाँ अपने बंदे रह रहे, अपने बंदे रह रहे।
देखो वही देख वही बात आ गई ना देखा देखी की कि भाई मुझे यहाँ पे मेरा भाई या- दोस्त रह रहा ना, मुझे वहीं पे रहना है, चाहे मुझे वो कितना भी महंगा पड़ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब यहाँ पे भाई रेंट भी इतने हैं, अब तीन हज़ार से कम तो घर किसी कहीं मिलता नहीं है ना।
तीन हज़ार में तो आजकल दो ढाई हज़ार में तो बेसमेंट मिलती है।
तीन हज़ार डॉलर। अब आदमी यहाँ पे स्टूडेंट नॉर्मल कितना कमा लेता है, तीन से चार हज़ार मैक्सिमम, अगर वो सात दिन या पाँच दिन काम करता है तब जाके।
जी जी।
पर काम तो वैसे भी यहाँ पे है नहीं, ये कोई कोई नया स्टूडेंट है मैक्सिमम एक से दो दिन काम करता होगा इस टाइम, वरना ये तो सब आ, खाली ही बैठे हुए हैं।
जी जी।
तो अब वही बात है भाई, अगर आप प्लानिंग करके आएंगे तो आपका यहाँ पे फ्यूचर भी अच्छा होगा, सब कुछ अच्छा हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
बस मस्ट वही है कि आपको एक प्लानिंग करनी है कि इतने इतने टाइम बाद मुझे ये करना है तो करना है।
स्टार्टिंग में दो तीन साल तो भाई आप ये भूल जाए कि आप, आप फीस भी निकाल लेंगे, जो घर वालों ने बीस लाख रुपया लगाया वो भी आप उनका वापस कर देंगे।
हाँ जी, हाँ जी।
स्टार्टिंग में जब स्टडी कर रहे हो ना भाई, मैं तो नहीं मान सकता, या तो आपकी स्टडी अच्छे से होगी या आपका खर्चा निकल सकता है या आप पैसे कमा सकते हैं, कुछ ना कुछ तो आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा।
या तो आप
मेरे हिसाब से स्टडी वाला टाइम तो आपका छोड़ दे, उसके बाद वर्क परमिट में आप पहले एक साल में तो आपने जो स्टडी पे खर्चा किया है, अपने घर वालों ने खर्चा किया जो आपका अभी तक का, वो ही पूरा कर पाएंगे। तो मान के जाके आपका तीसरे तीसरे साल चौथे साल जाके आप ट्रैक पे आते हैं, ट्रैक पे आते हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
उसके बाद बंदे की गाड़ी ले लेता है, गाड़ी के खर्चे निकाल लेता है। उसके बाद मैंने देखा है कि
भाई खर्चे तो ऐसे हैं, अगर आपने बढ़ाने हैं जितने मर्जी बढ़ा ली, अगर आपको गाड़ी है भाई, भाई की गाड़ी है तीन चार हज़ार डॉलर की गाड़ी है, हमें एक पॉइंट ए से पॉइंट बी जाने में कोई दिक्कत नहीं होती।
जितने मर्जी।
बिल्कुल
लेकिन वहीं अगर आप सोच रहे हैं कि भाई मैं गाड़ी ऐसी उठाऊंगा, मैं बहुत पहले सोचा हुआ है, मेरा भी है भाई, उठा ली है भाई, कुछ भी उठा लिया।
मस्टैंग लेनी है मेरे को तो,
अब मैं ये नहीं कह रहा भाई जो जिसने उठाई है वो गलत है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो बंदे देखा देखी में उठा लेते हैं और उनका बैलेंस जो है वो नेगेटिव चल रहा है, या दोस्तों से मांगते हैं कि भाई मेरा इंश्योरेंस दे दे, या मतलब उनकी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, जो इन जिनका पूरा नहीं पड़ता है।
हम्म। जो बंदा आज जो बंदा अफोर्ड कर सकता है उसके लिए तो कोई चक्कर नहीं है भाई।
जो इंडिया में अमीर हो तो यहाँ भी अमीर हो, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है।
जो इंडिया
और दूसरी
ये बात कर रहे हैं भाई साहब जो आम बच्चे हैं, आम परिवारों से हैं, साधारण परिवारों से, मिडिल क्लास से आ रहे हैं।
जो लोग जो बंदा भाई अफोर्ड कर लेता है उसका तो कोई चक्कर नहीं, उसकी बात भी नहीं हो रही यहाँ पे।
जी जी।
तो हम लोग बात उन्हीं लोगों की कर रहे हैं जो हम जैसे आए थे भाई मिडिल क्लास, क्योंकि हम लोगों ने भी भाई आसपास और देखा, हमारे दोस्तों मित्रों ने देखो देखी में किसी ने मस्टैंग उठा उठा ली, किसी ने चैलेंजर उठा ली, तो खैर हम लोगों का थोड़ा बचा रहा थोड़े कम।
भाई मैं एक बात यहाँ पर और ऐड करना चाहूँगा, सॉरी, जो इंसान यहाँ पर आके ये सोचता है कि भाई ज़िंदगी स्ट्रेस भी जी, जीना चाहता है, दोबारा से शुरू कर
हाँ इधर इधर सीधा देखो आप, बिल्कुल एक मिनट, इसके एक मिनट अब बोल।
भाई, जो इंसान ये सोचता है कि यहाँ पर मैं स्ट्रेस फ्री रहना चाहता हूँ, उसके भाई दो ही जो है स्टेप्स हो सकते हैं मेरे हिसाब से। तो भाई ये है कि भाई अगर आप जो घर है, सबसे बड़ी बात तो घर आती है भाई, घर की बात ये है, अगर आप किश्तों की ज़िंदगी नहीं जीना चाहते तो आप यहाँ से ज़रूर मूव कीजिएगा। ब्रैम्पटन और सरी से हो गए भाई, दोनों ही जगह ऐसी हो चुकी हैं, जो भी सोचता है कि मैं वहीं पे आके रहूँगा। पीछे घर देख सकते हैं आप, कम से कम 1.3 मिलियन घर का घर हो सकता है भाई ये। और इसकी किश्त बिल्कुल किश्त इसकी आप मान के चलिए छः हज़ार डॉलर तक भी किश्त भी आ सकती है इसकी।
सात से आठ करोड़ का घर है भाई, सात से आठ नॉर्मल है भाई, छः हज़ार।
और मैं बिल्कुल ही बता दूं, और सारा का सारा परिवार काम करता है भाई यहाँ पर। शाम वीकेंड पे एक दिन छुट्टी मिलती है, उसके अंदर भी भाई ग्रोसरी वगैरह में निकल जाती है। तो ऐसी लाइफ अगर कोई जी रहा है, अगर वो खुश है तो ठीक है, लेकिन भाई अगर मैं अपनी बात करूँ या भाइयों की बात करूँ, मैं इस तरह की स्ट्रेस लाइफ नहीं जीना चाहूँगा। मैं वहाँ जीना चाहूँगा जहाँ पे किश्त नहीं है और आपका जो जी करता है वो कर रहे हैं आप, वो काम कर रहे हैं। जैसे कि भाई कोई काम हो गया जो ऑनलाइन भी है या ऑफलाइन है, किस तरह भी काम हो गया, लेकिन उसमें आपका खुश है आप, खुश।
आपका मन खुश है।
अगर आप यही वन पॉइंट थ्री मिलियन की मैं बात करूँ, ऐसा घर आपको यहाँ से थोड़ा दूर निकलिए, कैलगरी में जाइए या कोई और कनाडा की और भी जगह है जहाँ पे आप रह सकते हैं, तो भाई उससे वन तिहाई हिस्से में, वन थर्ड हिस्से में आपको मान के चलिए तीन चार लाख में भी, तीन लाख में भी बहुत ही बढ़िया घर मिल जाता है भाई।
नोवा स्कोशिया जहाँ पर तीन चार लाख में।
और उसके अंदर जो है अगर आप डाउन पेमेंट कर लें दो चार जने मिलकर या फिर कोई और तरीका है या मिल हाँ तो तो उसकी किश्त भी कम आएगी और आपको आपको टेंशन भी नहीं नहीं रहेगी सिर पे।
या मिलकर बड़ा परिवार है वो ले लें, या दो दोस्त मिलके ले लें तो ज़्यादा बढ़िया।
और गाड़ी भी अगर आप नॉर्मल सी उठाएंगे तो आप स्ट्रेस फ्री ज़िंदगी जी सकते हैं। ये नहीं है कि भाई स्ट्रेस है स्ट्रेस है, हाँ है स्ट्रेस है, स्ट्रेस तो होगा ही भाई। अगर आपको पता है भाई मेरे अकाउंट के अंदर आया छः हज़ार है, उसमें से पाँच हज़ार तो भाई निकल जाएगा, एक हज़ार भी खा लेंगे, उसके बाद अगले दिन फिर खड़े हैं दोबारा से काम करने के लिए। या तो फिर यही होगा कि भाई पहली पीढ़ी जो आई है यहाँ पे वो उसकी जवानी है, उसका काम जो उसका ख़त्म जो हो जाएगा सिस्टम, और आप अपने बच्चों को भी टाइम नहीं दे पाएंगे, और बच्चों को टाइम नहीं देंगे तो भाई वो कुछ आ, जो है मतलब ख़त्म खत, कुछ खतरनाक ही सिस्टम बन जाएगा भाई, आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यहाँ पर क्या होने वाला है भाई।
नहीं यार वो तो कोई रिजल्ट नहीं आना, खतरनाक बच्चे बनेंगे, क्या होने वाला है। क्योंकि भाई यहाँ बच्चों के इतने राइट है, बच्चों को आप कुछ नहीं कह सकते, चाहे बच्चा कैसे ही रहे, कैसे ही कपड़े पहने, कैसे ही ज़िंदगी जिए, चाहे एलजीबीटी हो चाहे कुछ भी हो, मतलब आप यहाँ पे हर चीज़ तरीके से आज़ादी है जी, पूरे तरीके से आपको आज़ादी है। आप किसी भी बंदे को, चाहे आपकी वाइफ है, बच्चा है, बच्ची है, माता है, पिता है, आप किसी को भाई कुछ भी नहीं कह सकते। यह अब बात ध्यान में रखो।
अगर फेक केस भी पड़ता है भाई उसको निपटाने के चक्कर में आपके पैसे तो लगेंगे लगेंगे, बेशक आप इनोसेंट प्रूफ हो जाएं, लेकिन लॉयर जो है आपके पैसे ज़रूर लेगा और उसमें आपका खर्चा भी होगा, स्ट्रेस जो आएगा उसके साथ वो ज़्यादा बहुत बड़ा होगा भाई, और बदनामी तो चलो सोसाइटी है भाई।
तो हाँ मैं बिल्कुल मैं इसको कंक्लूड कर देता हूँ भाई साहब कि दोनों के विचारों के साथ, क्योंकि पिछले एक वीक से मैं भाइयों के साथ रह रहा हूँ कि भाई साहब आपके यहाँ पे दो केस हैं भाई साहब।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक तो आप यहाँ अगर यहाँ ने आपने सोच लिया है कि मेरे को यहीं पे सेट होना है, तो भाई साहब उसका तरीका ये है कि भाई आप सस्ता घर लीजिए, ठीक है, चाहे आप कम कमा लीजिए, लेकिन आपकी कमाई ये होगी कि आप यहाँ पे मान के चलो सात आठ हज़ार कमा रहे हैं बड़ा ट्रक चला के, कुछ मेहनत करके, आप यहाँ से विनीपेग चले जाइए, ट्रकिंग वहाँ सबसे ज़्यादा है, तो वहाँ इनकम आपकी पाँच सौ डॉलर का फ़र्क पड़ जाएगा। लेकिन वहाँ पर आपको घर यहाँ पे जो सा वन मिलियन का है, वन पॉइंट फाइव मिलियन का है, वहाँ आपको चार लाख रुपए का घर मिल जाएगा, बहुत बढ़िया वाला। चार लाख का तो मैं खुद देख के आया हूँ, बहुत बढ़िया मिल जाता है। तीन लाख में मीडियम घर मिल जाता है और दो ढाई लाख में पुराना घर मिल जाता है। यानी कि भाई आपकी स्ट्रेस लाइफ कम हो जाती है और आप अपनी वाइफ को भी ट्रेंड करके लेके आए, जब अभी कल कल शादी हो रही है, आपके पेरेंट्स है, सारे जने कमाएंगे तो आपका घर जल्दी फ्री होगा। जल्दी फ्री करने के चक्कर में रहे और आप नॉर्मल गाड़ी लीजिए। तो आप एक तो अगर आप यहाँ पे लाइफ जीना चाहते हैं तो एक ऑप्शन आपके पास ये है जो मेरे को सबसे सही ऑप्शन लगा है। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है भाई साहब कि आप भाई अपना परिवार इंडिया रखिए, छः महीने यहाँ पे हार्ड जॉब कीजिए, ट्रक ड्राइव कीजिए या कोई भी आप अच्छी जॉब कीजिए, आप महीने के पाँच से छः हज़ार डॉलर बचाइए और आप छः महीने में पाँच एक महीने में तीन लाख रुपए, तीन साढ़े तीन लाख बचाएंगे और छः महीने में आप बीस लाख रुपए बचाएंगे और छः महीने आप इंडिया जाइए, बीस लाख रुपए आपके आपके परिवार पे ख़त्म नहीं होंगे। मौज करिए। बीस लाख का आप इंडिया में कोई बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि इंडिया में बीस पच्चीस लाख का बिजनेस स्टार्ट किया जा सकता है, हज़ारों ऑप्शन है, ठीक है ना।
बिल्कुल।
क्योंकि यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको मिलियन मिलियन डॉलर चाहिए भाई, और नहीं मिलियन डॉलर चाहिए लेकिन आपको बहुत सारे लाइसेंस चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कोई बिजनेस करना है ना उसका प्रॉपर प्रॉपर प्रोसीजर है भाई साहब। ऐसा नहीं है कि मुंह उठा के आपने यहाँ पे आज आ, आ, आपने यहाँ पे रेहड़ी लगा ली, आज फ्रूट बेच रहे हैं आप, आप यहाँ पे बाल काटना सीधा शुरू कर दिए, क्योंकि आपको हर चीज़ के लिए प्रॉपर डिग्री, प्रॉपर स्किल, बहुत सिस्टम, एक proper system, licence, proper system भाई साहब, इंश्योरेंस अलग है बिल्कुल।
लाइसेंस ज़रूर, insurance अलग करवानी पड़ेगी, नाम रजिस्टर करवाना पड़ेगा, बिजनेस रजिस्टर करवाना पड़ेगा, जीएसटी एचएसटी भरना पड़ेगा भाई साहब।
यहाँ पर तो अगर आप यहाँ पर तो ना भाई आपकी गाड़ी अगर पार्किंग में खड़ी है ना तो आपको तब भी उसका इंश्योरेंस कराना पड़ेगा।
भाई एक सच्चाई मैं आप यहाँ पर और ऐड करना चाहूँगा, जो है जो ऐसी सच्चाई है, जो ऐसी सच्चाई है कि भाई ये कोई कोई ही देख पाता है।
हर चीज़ का खर्चा है
मैं बहुत ही ज़्यादा मतलब भाई इसमें डीप में गया था तब जाके समझ आई थी। यहाँ पर अगर आप दस रुपये कमा रहे हैं तो यहाँ पर है जस्टिन ट्रूडो की सरकार, लिबरल लिबरल की सरकार है। दस रुपये में से भाई आपके पाँच रुपये उनकी जेब में जाएंगे ही जाएंगे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों मिला के टैक्स के रूप में।
टैक्स के रूप में, क्योंकि भाई साहब यहाँ पे तीस से पैंतीस परसेंट टैक्स है जो आपकी इनकम में से कट के ही आपको आएगा, ठीक है ना।
और एंड तक साल में जब आप देखेंगे कि भाई आपके पाँच रुपये निकल गए हैं,
जब आप कोई प्रोडक्ट जब आप आप
भाई ऐसे लग रहा था मुझे तो कि भाई मैं ये दो महीने सरकार के लिए काम कर रहा हूँ।
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ भाई साहब, आपने एक महीना काम किया, आपने दस हज़ार डॉलर कमाए, आपको लग रहा है अभी आपने सात हज़ार डॉलर कमाए हैं, लेकिन आपने दस हज़ार कमाए थे, आपको कट कटा के सात हज़ार आपके खाते में आए हैं।
भाई।
दूसरा, उस सात हज़ार से जब आप ग्रोसरी लेने जाओगे तो तेरह परसेंट टैक्स आपको तब देना पड़ेगा। आप कुछ भी कर रहे हैं तेरह परसेंट तो यहाँ नॉर्मल टैक्स है, ते ये हो गया फोर्टी थ्री परसेंट। उसके बाद जब साल का एंड होता है, अगर आपकी जॉब कोई ज़्यादा कमा ली, सरकार और मांग लेती है तो पचास परसेंट टैक्स है यहाँ पे।
अगर आपने ज़्यादा कमा लिए तो सरकार और मांग लेती है। भाई मुझे तो कभी कभी ये लगता है कि मेरी पैसेंजर सीट पे जस्टिन ट्रूडो बैठा है, हम दोनों ही गेड़े पे जा रहे हैं।
बिल्कुल। तो कुल मिला के भाई साहब यहाँ के तो कुल मिला के यहाँ प्लस पॉइंट बहुत है, माइनस भी बहुत है, बाकी इसमें बता दिया।
एंड पे आता है भाई, कहता दो महीने की पे दे दो।
बाकी अगले Podcast में आपको और बताएंगे, अंधेरा होने वाला है। तो भाइयों का धन्यवाद, भाइयों को फॉलो कर लेना, भाइयों का चैनल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
हाँ
Thank you so much.
भाई कंटेंट चेक कीजिएगा, अच्छा लगा तो बताइएगा।
बाकी नॉलेज लाइक शेयर दबा के भाई, लाइक शेयर दबा के और सब्सक्राइब भी कीजिए, फॉलो भी कीजिए, जो जो हो सकता है भाई जब कर दीजिए। Thank you so much Nirvair ji, thank you so much Nishan ji.
Thank you भाई। बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल फ्रैंकली एक कट में हमने पूरे का पूरा Podcast रिकॉर्ड किया है। Podcast प्रॉपर तो नहीं है लेकिन बैठ के होता है, इतने कैमरे होते हैं, इतने तामझाम होता है, लेकिन उतना हमारे पास नहीं है।
भाई जिम्मेदार जट बंदे हैं, ऐसे ही करते हैं।
देसी बंदे हैं, मिडिल क्लास बंदे हैं, तो मिडिल स्टाइल में कर गाड़ी में रखा हुआ है।
बिल्कुल गाड़ी पर रखा हुआ भाई कैमरा।
तो भाई यहाँ पे हमने कैमरा रखा हुआ था।
ये गाड़ी है भाई साहब तीन से चार हज़ार में मिल जाती है आपको। इसकी कोई किश्त नहीं है, इसकी सिर्फ इंश्योरेंस जाती है जो कि आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से ये ऐसी गाड़ी भाई बेस्ट है अगर आप चाहते हैं स्टूडेंट लाइफ है या कोई वर्क परमिट भी है या पीआर भी है। हम तो पीआर भाई तब भी इस पे घूम रहे हैं भाई।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वीडियो को लाइक शेयर फॉलो। जय हिंद साथियों।
फॉलो कीजिएगा भाई साहब।